एक प्रश्न आया, कल मैंने बताया था ना कि श्रद्धा हो और सच्चा संत हो और सच्चा संग हो तो लक्ष्य की प्राप्ति हो जाती है। लेकिन अगर किसी की श्रद्धा ना हो तो वो बेचारा क्या करेगा? तो कृपालु कहता है उसके लिए भी मार्ग है। वो क्या करे? सच्चे संत का लगातार संग करे। उससे क्या होगा? जब श्रद्धा ही नहीं है, वो जब सुनेगा मानव देह क्यों मिला है, भगवान क्या है, उसकी प्राप्ति कैसे हो जाती है, कितनी सरल है, संसार क्या है, संसार का सुख क्या है, ये तमाम बातें तत्व ज्ञान की जब सुनेगा तो सोचेगा, अरे मैं बड़ी लापरवाही में पड़ा हूं, केवल संसारी वैभव में सुख ढूंढ रहा हूं, बहुत बड़ी गलती है, अब मुझे भी कुछ करना चाहिए परमार्थ के लिए। यानी वो भूख पैदा हो जाएगी तत्व ज्ञान से। तो लगातार वास्तविक संत का संग करे, ये शर्त है। झूठ मूठ को बैठे सुने तो सुनते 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 आ सीरियस हो जाएगा, अरे तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। फिर गहराई से समझेगा, फिर श्रद्धा अपने आप उत्पन्न हो जाएगी। <coughs> ये मार्ग निकला। सताम प्रसंगान मम वीर्य संविदो भवन्ति हृदय कर्ण रसायना कथा तज्जोषणा दा स्वपवर्ग वर्त्मनि श्रद्धा रतिर भक्तिरनुक्रमिष्यति। ये केवल भागवत में वेदव्यास ने ये आशा दिलाई है, बिना श्रद्धा वालों का भी काम बन जाएगा, बशर्ते वास्तविक संत का संग लगातार करे, जबरदस्ती करे करे। <clears throat> हमारे सत्संग में मुझे सैकड़ों सत्संगियों ने बताया है कि महाराज जी आपकी स्पीच हो रही थी अमुक जगह, मैं सड़क से जा रहा था, दो चार वाक्य कान में पड़े तो मैंने गाड़ी रोक दी और मैंने पूरा सुन लिया। बस आग लग गई। फिर दूसरे दिन से डेली सुनने लगा और फिर इतनी प्यास लगी भगवान की। पहले मैं प्रकांड नास्तिक था, तो थोड़ी देर सुनने का प्रभाव सैकड़ों व्यक्तियों ने बताया है। और लगातार सुने, समझे। अरे सुनेगा तो समझेगा भी, बुद्धि तो है ही है सबके, तो फिर उसकी इंपॉर्टेंस रियलाइज करेगा तो श्रद्धा अपने आप पैदा होगी, बस बात बन गई।